नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Top में। रात के साढ़े नौ बज रहे हैं और सबसे बड़ी खबर बिहार की राजनीति से जुड़ी हुई सामने आ रही है। दिल्ली से बिहार BJP के 17 लोकसभा सीट पर प्रत्याशियों के नाम घोषित कर दिए गए हैं। जी हां, आपको हम 17 के 17 प्रत्याशी के नाम बताएंगे। किसका टिकट कटा, किसे दोबारा टिकट दिया गया, किसके खिलाफ BJP में माहौल था और उसका टिकट काट दिया गया, मुजफ्फरपुर से कौन प्रत्याशी बना, बक्सर से कौन प्रत्याशी बना। इन सीटों का मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां से प्रत्याशी बदल दिए गए हैं। Mukesh Sahani का पत्ता BJP ने साफ कर दिया है। तमाम मसलों पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, जुड़िए जल्दी जल्दी और बताते हैं आपको। देखिए, सबसे पहले सबसे पहले जिस लोकसभा सीट पर सबसे ज्यादा विवाद था, सबसे अधिक एंटी इनकम्बेंसी जिस सांसद के खिलाफ था, पश्चिम चंपारण। पश्चिम चंपारण मतलब बेतिया लोकसभा, डॉक्टर Sanjay Jaiswal तीन बार से सांसद हैं और चौथी बार भी BJP उन पर भरोसा जताई है। मतलब narendramodi को यह विश्वास है कि पश्चिम चंपारण से डॉक्टर Sanjay Jaiswal फिर से एक बार सीट निकाल लेंगे। ये चौथा बार होगा जब Sanjay Jaiswal बेतिया जीतेंगे, अगर इस लोकसभा चुनाव में उन्हें जीत हासिल होता है तो। दूसरा सीट पूर्वी चंपारण, मोतिहारी लोकसभा सीट, डॉक्टर माफ कीजिएगा Radha Mohan Singh. Radha Mohan Singh का नाम चल रहा था कि वो कट जाएगा। Radha Mohan Singh ने मंच पर रो भी दिया था। मोदी को इमोशन जाग गया। Radha Mohan Singh सबसे सीनियर नेताओं में शुमार हैं। Radha Mohan Singh का एक छत्रप राज मोतिहारी और पूर्वी चंपारण में माना जाता है, तो उनका टिकट काटने का हिमाकत BJP नहीं कर पाई है। कह भी चुके हैं Radha Mohan Singh कि अंतिम चुनाव है ये, उम्र के अंतिम दहलीज पर चल रहे हैं, काफी सीनियर लीडर हैं और फिर से Radha Mohan Singh जो है वो BJP की तरफ से मोतिहारी लोकसभा यानी पूर्वी चंपारण लोकसभा से प्रत्याशी बनाए गए हैं। मधुबनी, मधुबनी हुकुम नारायण then यादव का लोकसभा, उनके बेटे जो हैं अशोक कुमार यादव, अशोक कुमार यादव सांसद हैं और फिर से उन पर BJP भरोसा जताई है। तो मधुबनी से अशोक कुमार यादव का टिकट BJP ने कंफर्म कर दिया है। अररिया प्रदीप कुमार सिंह सिटिंग एमपी हैं। अररिया को लेकर बहुत ज्यादा विवाद भी नहीं था, चर्चा यही थी कि प्रदीप कुमार सिंह ही रिपीट करेंगे और वैसा हुआ भी। प्रदीप कुमार सिंह जो हैं वो अररिया से BJP के प्रत्याशी डिक्लेयर कर दिए गए हैं। पांचवा नाम जो है दरभंगा, गोपाल जी ठाकुर। देखिए, हमने कल ही आपको बताया था कि गोपाल जी ठाकुर जो है वो रिपीट करेंगे और गोपाल जी ठाकुर के खिलाफ एक माहौल था दरभंगा में, बावजूद इसके BJP उनका टिकट काटने की हिमाकत नहीं की है। मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में बदलाव कर दिया गया है, अजय निषाद का टिकट काट दिया गया है। चर्चा थी कि इस सीट से Mukesh Sahani जो है वो चुनाव लड़ सकते हैं BJP के सिंबल पर।
शाम तक संशय बना हुआ था, लेकिन अब क्लियर हो गया है। Raj Bhushan Nishad, नाम नोट कर लीजिए, मुजफ्फरपुर से Raj Bhushan Nishad जो हैं वो BJP के प्रत्याशी बनाए गए हैं। महाराजगंज Janardan Singh Sigriwal पर BJP भरोसा की है, Janardan Singh Sigriwal फिर से प्रत्याशी बनाए गए हैं। देखिए अधिकतर सीटों पर आप गौर कर रहे होंगे BJP जो है वो अपने प्रत्याशियों को रिपीट कर रही है और वैसा ही गुना गणित सारण में भी दिखा है। Rajiv Pratap Rudy का टिकट BJP ने एक बार फिर फाइनल किया है। वो Rajiv Pratap Rudy जो बीच में बागी हुए थे, BJP के खिलाफ ही मोर्चा उन्होंने खोल दिया था। उनका पप्पू यादव ने जो पोल खोला था कोविड के समय, उसके बाद से काफी संटिंग में चले गए थे। बावजूद इसके Rajiv Pratap Rudy पर सारण में BJP को भरोसा है कि रोहिणी आचार्य को हरा देंगे, तो सारण से Rajiv Pratap Rudy का नाम फाइनल कर दिया गया है। उजियारपुर तय था कि Nityanand Ray को ही यह सीट जाएगा, इस पर कोई विवाद नहीं था, कोई चर्चा नहीं था और वैसा ही हुआ है। Nityanand Ray उजियारपुर से BJP के प्रत्याशी बनाए गए हैं। बेगूसराय लंबी चर्चा हुई, आईपीएस विकास वैभव तक की चर्चा हो गई, राकेश सिन्हा की चर्चा हुई, लेकिन Giriraj Singh, गिरिराज दा कहे जाते हैं, BJP के senior most leader, fire brand नेता, हिंदुत्व का सबसे बड़ा चेहरा Bihar का, उनका टिकट BJP कैसे काटती? तो बेगूसराय से Giriraj Singh रिपीट हो रहे हैं। पटना साहिब लोकसभा सीट, ऋतुराज सिन्हा को बड़ा झटका, युवा नेता है, राष्ट्रीय सचिव हैं और काफी मेहनत किए थे क्षेत्र में, बावजूद इसके ऋतुराज सिन्हा का टिकट नहीं कंफर्म हुआ। Ravishankar Prasad जो मंत्री भी रहे, मंत्री पद से हटाया गया, कहा गया कि मोदी के नजर में खटक रहे हैं, बावजूद इसके Ravishankar Prasad पर ही भरोसा BJP ने फिर जताया है और Ravishankar Prasad का टिकट फाइनल किया गया है। पाटलिपुत्रा तय था रामकृपाल यादव ही चेहरा होंगे, कोई और चेहरा था भी नहीं वहां पर BJP का, दो बार से जीत रहे हैं। लालू यादव की बेटी मीसा भारती को हरा रहे हैं, तो पाटलिपुत्र से रामकृपाल यादव का सीट कंफर्म कर दिया गया। Ara, RK Singh, best MP, best performance, हर कुछ एक नंबर रहा है उनका BJP की नजरों में, अमित शाह narendramodi की नजर में। तो RK Singh फिर से आरा रिपीट करने जा रहे हैं, मतलब आरा से RK Singh ही BJP के प्रत्याशी बनाए गए हैं। बक्सर, देखिए बक्सर को लेकर विवाद था, अश्विनी चौबे के खिलाफ बड़ा निगेटिव माहौल चल रहा था और ये उम्मीद जताई जा रही थी कि वहां से उनका टिकट कटेगा, टिकट कट भी गया। मनोज तिवारी की चर्चा थी कि मनोज तिवारी वहां पर टिकट पा सकते हैं, लेकिन BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष और बैकुंठपुर से पूर्व विधायक रहे Mithilesh Tiwari, ब्राह्मण चेहरा, बड़ा ब्राह्मण चेहरा माने जाते हैं Bihar में, Mithilesh Tiwari का टिकट कंफर्म कर दिया गया है बक्सर लोकसभा सीट से। ये बड़ा खबर है, बक्सर लोकसभा से अश्विनी चौबे का टिकट काटकर Mithilesh Tiwari का टिकट कंफर्म किया गया है। सासाराम लोकसभा सीट, सासाराम को लेकर छेदी पासवान का टिकट काट दिया गया। चर्चा दिन दो नामों पर थी, Shivesh Ram और मुरारी गौतम। तो Shivesh Ram का टिकट कंफर्म कर दिया गया है, छेदी पासवान का टिकट वहां से कट गया है। जो बाकी दो सीट बचे हैं, औरंगाबाद और नवादा। औरंगाबाद में सुशील कुमार सिंह जो सिटिंग एमपी हैं, उन पर ही BJP भरोसा जताई है। फिर से सुशील सिंह जो है वो औरंगाबाद से BJP के प्रत्याशी बनाए गए हैं। और अंतिम सीट नवादा, नया सीट BJP को मिला, नया सीट नया चेहरा, विवेक ठाकुर, सीपी ठाकुर के बेटे विवेक ठाकुर वहां से सांसदी लड़ने जा रहे हैं, संसदीय का चुनाव। नवादा लोकसभा भूमिहारों का गढ़ भी कहा जाता है और BJP वहां पर विवेक ठाकुर को टिकट दे दी है। तो ये सत्रह नाम, सत्रह नाम हमने खोल के रख दिए। टिकट किसका कटा? बक्सर से अश्विनी चौबे का कटा, Mithilesh Tiwari को दिया गया। सासाराम से छेदी पासवान का कटा, Shivesh Ram को दिया गया। यही कुछ सीट है। मुजफ्फरपुर से राज निषाद को दिया गया, अजय निषाद का टिकट कट गया है। तो ये तीन सीट पर बड़ा फेरबदल BJP ने कर दिया है। नवादा जो नया सीट है BJP के लिए, वो सीट पर विवेक ठाकुर लड़ रहे हैं। शिवहर सीट BJP के पास था, रामा देवी थी, तो रामा देवी का के बदले वो सीट जेडीयू को गया और वहां से लवली आनंद ताल ठोक रही हैं। तो ये सत्रह प्रत्याशियों के नाम आप नोट कर लीजिए। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। अगली खबर के साथ हम फिर जुड़ने वाले हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।